दोस्तों आज हम इस वीडियो में बताएंगे कि फ़ोनपे से आप एलआईसी की प्रीमियम किस्त कैसे जमा कर सकते हैं, वो भी दो मिनट के अंदर अंदर। और यहाँ पर ये भी बताएंगे कि जो आपका डेट ऑफ बर्थ रॉन्ग हो जाता है तो उसे आप कैसे सही कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखना, वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे, तो वीडियो को पूरा अंत तक देखना। लेकिन चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और पास में शो हो रही बेल आइकन पर भी प्रेस कर देना, ताकि जब हम कोई ऐसी वीडियो लाएं उसका भी नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना फ़ोन पे एप्लीकेशन ओपन कर लेना होगा। तो मैंने यहाँ पर ऑलरेडी ओपन करके रखा है। तो उसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे, जो कि यहाँ पर देख रहे हैं, जो कि यहाँ पर आपको मिल जाएगा इंश्योरेंस, और इसमें आपको मिल जाएगा जो कि देख सकते हैं इंश्योरेंस रिन्यूअल। तो जी हाँ, आपको इसी पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपको लाइफ का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको इसी पर क्लिक कर देना है। और उसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे, जो कि यहाँ पर देख रहे हैं, जो कि LIC इंश्योरेंस कॉरपोरेशन। तो जी हाँ, आपको इसी पर क्लिक करना है। सो उसके बाद यहाँ पर देख रहे हैं आपको अपना पॉलिसी नंबर लिखना होगा, बट यहाँ पर जो भी हाइड किया जाएगा सिक्योरिटी के लिए। तो मैं यहाँ पर ईमेल आईडी अपना चेंज कर लेता हूँ पहले। सो उसके बाद यहाँ पर देख रहे हैं मैंने जो कि पॉलिसी नंबर, उसके बाद यहाँ पर देख रहे हैं ईमेल आईडी, उसके बाद डीओबी भी यहाँ पर लिख लिया है। अभी लास्ट में आपको बताएंगे कि डीओबी आपको कहाँ से निकालना है, तो जो कि मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, बट वीडियो के अंत में वो भी बता दूंगा कि आपको रिसिप्ट और डीओबी कहाँ से डाउनलोड करना है या कैसे निकालना है। तो उसके बाद मैं कन्फर्म पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद जैसे इस पर क्लिक किया, उसके बाद यहाँ पर देख रहे हैं ड्यू डेट जो कि यहाँ पर सत्रह फरवरी जो कि यहाँ पर बता रहा है। तो जी हाँ, उसके बाद यहाँ पर देख रहे हैं जो कि कस्टमर का नेम बता रहा है, यानी जिसका पॉलिसी है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो कि टोटल बैलेंस यहाँ पर देख रहे हैं सत्रह सौ सत्रह रुपये है। तो जी हाँ, आपको उसके बाद प्रोसेस पर क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पर जिस भी बैंक से आपको क्लिक करना है यानी पे करना है, तो आपको इस पर क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पर पे पर क्लिक करना होगा। तो जैसे ही आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपको अपना यूपीआई पिन लिखना होगा। तो मैं यहाँ पर यूपीआई पिन अपना लिख देता हूँ। और उसके बाद यहाँ पर देख रहे हैं जो कि कनेक्टिंग सिक्योरिटी, यानी जो कि यहाँ पर देख रहे हैं प्रोसेसिंग पेमेंट है। तो जी हाँ, अभी मेरा पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा। और आपको रिसिप्ट कहाँ से डाउनलोड करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा अंत तक देखना। तो जो कि यहाँ पर देख रहे हैं प्रोसेसिंग में है, तो इसमें जो कि पंद्रह से बीस सेकंड लग सकते हैं, वैसे तुरंत हो जाता है, बट यहाँ पर थोड़ा टाइम ले रहा है, तो मैं यहाँ पर थोड़ा वेट कर लेता हूँ। सो यहाँ पर देख सकते हैं जो कि यहाँ पर देख रहे हैं मेरा बैलेंस जो कि यहाँ पर कट चुका है। उसके बाद यहाँ पर जो कि पेमेंट सक्सेसफुली हो चुका है। तो मैं डन पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद जो कि रिसिप्ट लेने के लिए आप यहाँ पर जो कि इसके यहाँ पर मैं इसको बैक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर देख रहे हैं हिस्ट्री पर जाएंगे तो यहाँ पर पहले रिसिप्ट निकलता था, बट यहाँ पर जो कि यहाँ पर रिसिप्ट अभी नहीं निकल रहा है। जो कि यहाँ पर देख रहे हैं तो यहाँ से आप रिसिप्ट नहीं निकाल सकते। शेयर रिसिप्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख रहे हैं जो कि यही स्क्रीनशॉट है वही जाएगा, बाकी कुछ नहीं जाएगा। तब उसके लिए जो कि रिसिप्ट के लिए आपको अपने ईमेल पर जाना होगा, जो आपने ईमेल लिखा है। तो मैं यहाँ पर वही ईमेल जो कि यहाँ पर लॉगिन कर लेता हूँ, जो कि मेरा ऑलरेडी लॉगिन है। तो उसके बाद पेज को रिफ़्रेश करता हूँ, अभी जो कि मेल मुझे आ जाएगा। जी हाँ, मैंने रिफ़्रेश किया और यहाँ पर देख रहे हैं रिसिप्ट जो कि आ चुका है। उसके बाद जैसे मैं इसको ओपन करता हूँ तो जो कि यहाँ पर पीडीएफ है, जो कि यहाँ पर देख रहे हैं, तो यहाँ पर देख रहे हैं जो कि मेरा यहाँ पर जो कि कंप्लीट हो चुका है, जो कि रिसिप्ट भी मेरा मिल चुका है।
उसके बाद यहाँ पर देख रहे हैं नेक्स्ट जो कि ड्यू डेट जो कि यहाँ पर आ चुका है, जो कि अट्ठाईस आठ चौबीस। तो जी हाँ, इसी प्रकार जो कि मोबाइल से आप जो कि यहाँ पर रिसिप्ट भी निकाल सकते हैं, उसके बाद एलआईसी भी जमा कर सकते हैं सिर्फ दो मिनट के अंदर अंदर। तो वीडियो संबंधित कोई डाउट या कोई क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट जरूर करना है, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक और वीडियो लेकर के।